ये biryani बहुत इजी, सिंपल और बहुत कम चीज़ों से बनने वाली है। ये बहुत टेस्टी और बहुत मज़ेदार बनने वाली है। ये स्पेशली बिगनर्स के लिए है, जिन्हें खाना बिल्कुल बनाने नहीं आता और वो खाना बनाना शुरू किए हैं तो वो इसे आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to my cooking with APS. फिर से हाजिर हो चुकी हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर आधा किलो मटन ले लिया है, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है, यानी धुल लिया है और इसका सारा पानी निकाल लिया है। कुछ लोगों की शिकायत रहती है कि मटन में स्मेल होती है, तो उसे दूर करने के लिए इसे लहसुन से या छाछ, नींबू और सिरका, ये चारों में से कोई भी चीज़ आप डालकर पानी डाल दें और पाँच मिनट के बाद उसे अच्छे से वॉश कर लें। इससे पूरे तरीके से स्मेल ख़त्म हो जाती है। यहाँ पर एक कुकर ले लेना है। फ्लेम को ऑन कर दिया है मैंने, इसमें आधा कप तेल शामिल कर रही हूँ। अगर आपके मटन में फैट कम है तो थोड़ा सा तेल आप ज़्यादा डालें। अब इसमें थोड़े से खड़े मसाले ऐड कर लेना है। एक तेज़पात, एक दालचीनी, तीन हरी इलायची, दो लौंग और तीन से चार काली मिर्च, एक काली इलायची। खड़े मसाले थोड़ा सा तड़कने लगे तो प्याज को शामिल कर लेना है। तो दो मीडियम साइज़ का मैंने यहाँ पर स्लाइस में प्याज कटिंग कर लिया और इसमें शामिल कर लेना है। अब इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। मैं मटन को बना रही हूँ कुकर में, आप चाहें तो जो बर्तन है उसमें बना लें, ये बहुत जल्दी गल जाता है। अगर आप बहुत जल्दी में हैं तो प्याज को फ्राई करने के टाइम उसे ढक दीजिए और उसे फ्राई कर लीजिए। ढक कर फ्राई करने से प्याज भी जल्दी फ्राई हो जाता है और प्याज भी गल जाता है। जब इतना फ्राई हो जाए तो इसमें एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेना है और इसका कच्चापन ख़त्म होने तक इसे भी भून लेना है। दो मिनट हो चुका है तो अब इसमें मैं मटन ऐड कर दूंगी। मटन ऐड करने के बाद अच्छे से इसे भी भून लेना है। आपको मैं आगे दिखाती हूँ कि कितना भूनना है। अगर हमारी video अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को हिट ज़रूर करें। इससे मेरी आने वाली हर video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। ये देखिए मटन का कलर चेंज हो गया है, बस इतना ही भुनना। इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और नमक पसंद के मुताबिक ऐड कर लेना है। अब इसे भी एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेना है, क्योंकि ये सूखे मसाले हैं तो ये जल्दी फ्राई हो जाता है। फ्लेम को यहाँ पर मीडियम रखना है। देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसमें कलर काफ़ी अच्छा आ गया है। अब इसमें दो मीडियम साइज़ का टमाटर कटिंग करके डाल लेना है। कटिंग आप जैसे करें, लंबाई में करें, गोलाई में करें, जैसे भी आप कर लें। अब इसे अच्छे से भून लेना है। मैंने दो मिनट के लिए मसाले के साथ टमाटर को भून लिया है। अब इसमें दही ऐड करूँगी। तीन चौथाई कप दही लेना है। इसे डालने के बाद इसका पानी सूखने तक इसे भी भून लेना है। जब दही डालें आप तो फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दें, दही फट सकता है। तो पानी काफ़ी रिलीज़ हो चुका है, तो इसे मैं आपको सुखा कर दिखाती हूँ।
तो देखिए, यहाँ पर बहुत अच्छे से पानी सूख चुका है, मसाला और मटन बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। तो इसमें एक छोटी चम्मच biryani मसाला डाल रही हूँ, कोई भी ब्रांड का हो चलेगा, और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। इसे डालने के बाद मैंने इसे पकाया नहीं है, बल्कि इसे सिर्फ एक से दो बार चलाया है। अब इसमें मैं आधा कप पानी ऐड कर लेती हूँ। अब इसका ढक्कन लगा लेती हूँ और एक सीटी आने तक हाई फ्लेम रखना है। फिर स्लो फ्लेम पर मैंने इसे आठ मिनट के लिए पकाया है। अब यहाँ पर मैंने एक कटोरी में दो बड़ा चम्मच दही ले लिया है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच जायफल जावित्री का पाउडर और दो पिंच फूड कलर ऐड कर लेना है। ये ऑरेंज रेड फूड कलर है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब चावल देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने आधा किलो चावल लिया है, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। ये biryani का चावल है और इसमें पानी डालकर आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। अगर आप सिला चावल में बना रहे हैं तो एक से दो घंटे के लिए भिगो दें, क्योंकि वो सिला होता है तो बहुत टाइम लगता है उसे पकने में। तो चलिए अब इसे उबालना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक बर्तन में मैंने पानी ले लिया है। जितना आपने चावल लिया उसका चार गुना या पाँच गुना पानी ले लेना है। अब इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पे एक तेज़पात लिया है, दो लौंग, दो हरी इलायची, एक दालचीनी, चार से पाँच काली मिर्च और आधी छोटी चम्मच शहजीरा। अब इसमें एक उबाल आने तक ढक देती हूँ। एक उबाल आने के बाद फिर फ्लेम को स्लो कर दें और पाँच मिनट के लिए पानी को उबाल लें। इससे ये होता है कि जितने भी मैंने मसाले डाला है उसका सारा फ्लेवर पानी में आ जाता है। तो जो भी पानी में चीज़ें हैं, जो भी मसाले हैं, सभी को स्ट्रेनर से निकाल लीजिए और उसके बाद आप चावल डाल दें। नमक एक बड़ा चम्मच और आधी छोटी चम्मच नींबू का रस। इससे ये होता है कि चावल एक दूसरे से चिपकता नहीं है। इसे हल्के हाथों से चला लेना है। एक उबाल आने तक इसे मैं ढक दूंगी। देखिए तो इसमें उबाल आ चुका है। ये देखिए, अब ढक्कन को हटा देना है और इसे अब ढकना नहीं है, इसी तरीके से चावल को पकाना है। जब तक चावल पक रहा है तब तक मैं मटन को देख लेती हूँ। तो ये देखिए, मैं खोल कर देख रही हूँ, ये बहुत अच्छे से गल चुका है। इसे मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। मैं यहाँ पर एक बर्तन ले रही हूँ चावल को सेट करने के लिए। आप चाहें तो जिस बर्तन में आपने बनाया है मटन, उसी बर्तन में सेट कर लें। मेरा बर्तन छोटा पड़ रहा था, इसीलिए दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसके ऊपर पुदीने के पत्ते मैं डाल रही हूँ। ये सूखे पुदीने हैं, अगर आपके पास फ्रेश है तो वो डाल दें। ये दो बड़ा चम्मच पुदीना है और हरी मिर्च चार है, इसको बीच से मैंने चीरा लगा दिया है। और हरी धनिया मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ तीन बड़ा चम्मच। और इसके ऊपर चावल डाल देना है। चावल को सेवेंटी परसेंट कुक करना है। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। अब इसे इस तरीके से फैलाते हुए डालना है चारों तरफ से।
जो चावल का लेयर मैं नीचे सेट कर रही हूँ, वो सेवेंटी परसेंट कुक रहना चाहिए और जो ऊपर का लेयर सेट करूँगी, वो नाइन्टी परसेंट होना चाहिए। अब चावल को अच्छे तरीके से सेट कर लेना है यहाँ पर और जो दही मैंने मिक्स करके रखा था, उसे यहाँ पर ऐड कर लेना है और इसके ऊपर दूसरा लेयर सेट कर लेना है, जो मैंने चावल को नाइन्टी परसेंट पका लिया है। अब इसे भी डालने के बाद एक लेयर में कर लेना है, बिल्कुल बराबर कर लेना है। और इसके ऊपर थोड़ी सी मैंने हरी धनिया बचा लिया था, इसके ऊपर डाल दिया है। और ये मुगलई अतर है, इसका दो ड्रॉप मैं यूज़ कर रही हूँ और केवड़ा एसेंस का तीन से चार ड्रॉप डाल लेना है। इसमें कुछ भी नहीं जाएगा, एक ढक्कन से इसे ढक देना है। ढक्कन में एक कपड़ा लगा लेना है, थोड़ा सा गीला करके। और इसे ढकने के बाद हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए मैंने कुक किया है और स्लो फ्लेम पर मैंने इसे सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट के लिए कुक किया है। को ऑफ करने के बाद दस मिनट मैंने छोड़ दिया था, उसके बाद आपको मैं दिखा रही हूँ। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से biryani बनकर तैयार हो चुकी है। के दाने देखिए कितने बिखरे बिखरे हैं। नीचे से भी मैं आपको दिखाऊंगी कितना जूसी है। ये इतना जूसी और इतना डिलीशियस बनकर तैयार हुई है कि आपको ना रायता की ज़रूरत है और ना ही सैलेड की। ये देखिए, जिसे ग्रेवी पसंद है वो नीचे से ले लें और जिसे सूखा चावल चाहिए वो ऊपर से ले लें। ये बनाना बहुत आसान है, मगर इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त है। एक बात और मैं आप लोगों के आसानी के लिए बता देती हूँ, जो जायफल जावित्री का पाउडर मैंने यूज़ किया है उसे तवे पर स्लो फ्लेम पर उसे रोस्ट कर लेना है और बेलन चकले से उसका पाउडर बना लेना है, क्योंकि वो इतना थोड़ा होता है तो मिक्सर जार में वो पाउडर नहीं बन पाएगा। ये आसान और झटपट बनने वाली biryani रेडी हो चुकी है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।